Hello so S.k Electronics में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आ सकता हूँ बहुत अच्छा होंगे, अच्छे रहोगे। दोस्तों कार का एम्पायर रिपेयर होने के लिए मैंने इसमें डीसी वायर लगा दिए हैं। यहाँ पे इसमें प्रॉब्लम क्या है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम इसमें प्रोटेक्ट की है। मतलब जो रेड लाइट है प्रोटेक्ट की वो जल रही है, और जब तक रेड लाइट जलती है जब तक हमारा पूरा सिस्टम कुछ भी काम नहीं करता है इसमें, यानी कि सप्लाई ही आगे नहीं जाती है। तो यहाँ पे जैसे मैं ऑन करता हूँ, देखिए बारह वोल्ट देखे से, तो यहाँ पे इसमें प्रोटेक्ट जल रही है। हमारी वोल्टेज बराबर है क्योंकि इन्वर्टर चल रहा है, वही इन्वर्टर से कनेक्ट है बैटरी से, तो इसमें प्रोटेक्ट की समस्या है। अब ये प्रोटेक्ट की इसमें ऐसी समस्या है कि कस्टमर ने कहा कि मैंने कई जगह दिखाया, उन्होंने कहा कि बोर्ड ही चेंज करना होगा और बोर्ड काफ़ी महंगा बता रहे हैं। इसके लिए दोस्तों मैं यहाँ पे पेज खोल दिया है, मैं अभी आपको दिखाता हूँ इसमें ऐसी प्रॉब्लम क्या आती है जिस वजह से प्रोटेक्ट दिखाता है। इसे कैसे रिपेयर कर सकते हो, कैसे पता लगेगा कि प्रोटेक्ट ये कहाँ पे है। तो मैं इसका कवर खोल लेता हूँ ऊपर से और फ्रंट पैनल हटा लेता हूँ, इसका बोर्ड काटता हूँ बाहर और फिर हम बताते हैं। तो ये हमारा निकल गया, ठीक है। इसमें क्या होता है दोस्तों, हमारा एम्पलीफायर सेक्शन होता है, सप्लाई सेक्शन और आपका ऑडियो सेक्शन। तो ये फॉल्ट जो आता है दोस्तों आपका हमारा अलग अलग सिस्टम से आता है। जो यहाँ पे ऑडियो सेक्शन है अपना, बीच में एम्पलीफायर सेक्शन है, और ये जो है मैं इस पर हाथ रख रहा हूँ ये अपना इन्वर्टर सिस्टम यानी कि सप्लाई सिस्टम है। तो ये जो फॉल्ट आता है दोस्तों आपका सप्लाई सिस्टम में से आता है। जब तक इन कैपेसिटर पे वोल्टेज नहीं आती पच्चीस जीरो पच्चीस, तब तक ये प्रॉब्लम बनी रहती है, और जबकि बारह वोल्ट इनपुट देते हैं। तो ये हमारा ट्रांसफार्मर है यहाँ पे, तो यहाँ पे हमारे इनपुट कैपेसिटर, वहाँ पर आउटपुट, ये हमारे मॉसफेट है, और साइड में हमारे यहाँ पे दो डायोड लगे हुए हैं। इन कैपेसिटर पे वोल्टेज आती है बड़े वाले पे। तो हमें फाइंड क्या करना होगा, इनपुट वोल्टेज और आउटपुट वोल्टेज। तो मल्टीमीटर को 200 वोल्ट डीसी पे लगा लेते हैं, ठीक है। पहले मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, ऑन कर देता हूँ, प्रोटेक्ट लिखा आ चुका है, ठीक है। और आपको मेन कैपेसिटर जो है उन पर वोल्टेज दिखाता हूँ। तो देखिए मीटर को सही से करता हूँ, देखिए यहाँ पे हमारे जीरो जीरो वोल्टेज आए दोनों पे, यहाँ के पच्चीस पच्चीस चौबीस चौबीस आनी चाहिए थी, जबकि यहाँ पे इनपुट देखिए बारह पॉइंट चार वोल्टेज आ रही है, ठीक है। इनपुट है लेकिन आउटपुट में जो वोल्टेज आती है वो नहीं है। तो दोस्तों ये जो फॉल्ट होता है हमारा इन्वर्टर सेक्शन का फॉल्ट होता है प्रोटेक्ट का। तो हमें सबसे पहले मॉसफेट चेक करने होंगे सभी, और यहाँ पे हमें दोस्तों जो जितने भी हमारे छोटे छोटे डायोड और आपके जो जेनर डायोड लगे हुए हैं वे चेक करने होंगे, और आपके बड़े वाले डायोड चेक करने होंगे कि कोई शॉर्ट तो नहीं है, क्योंकि प्रोटेक्ट की समस्या दोस्तों आपकी सप्लाई से बनती है। तो मल्टीमीटर कंटिन्यूटी मोड पे लगाया, और सबसे पहले डायोड, डायोड क्या है इसमें फर्स्ट और थर्ड पिन एक है और बीच वाली ए अलग है। तो यहाँ पे देख सकते हो ये जो दो लगे हुए हैं ये हमारे डायोड हैं अलग, ठीक है। इन पे सिंबल भी बना हुआ है, तो हमें इन्हें चेक करना होगा बीच वाली से साइड साइड पे। तो हम इन्हें चेक कर लेते हैं ज़रा। इन पे बीप साउंड नहीं बोलना चाहिए, एक तरफ से आएगी रीडिंग एक तरफ से नहीं आएगी, तो हमारा ठीक है। अगर दोनों तरफ से आ रही है निकालने के बाद भी तो शॉर्ट है।
तो बीच वाली से साइड वाली कोई सी को भी। तो देखिए यहाँ पे रीडिंग ठीक है, यानी कि डायोड भी ठीक है इसका। तो दूसरा चेक करते हैं, दूसरा भी ठीक है। अब हमें करना है दोस्तों आपके यहाँ पे जो इतने आपने मॉसफेट लगे हैं ये एन चैनल के होते हैं, pin number one gate drain source. तो ड्रेन टू सोर्स चेक किया जाता है। तो ये एन चैनल है तो आपके ड्रेन पे निगेटिव वाला लगेगा, यानी कि बीच पे काले वाला, और सोर्स पे रेड वाला, और गेट पे भी चेक कर सकते हो। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे शॉर्टिंग नहीं है, अगले पे चेक करते हैं। Drain to source, drain to source, drain to gate, इस तरह से चेक करना है आपको कंटिन्यूटी मोड पे लगा के। तो यहाँ पे हमारी कोई भी शॉर्टिंग नहीं आ रही है, ड्रेन टू सोर्स भी और ड्रेन टू गेट भी नहीं आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी रीडिंग बिल्कुल क्लियर है। तो इसमें डायोड इसका आपका मॉसफेट का तो फॉल्ट नहीं है, क्योंकि मॉसफेट बिल्कुल हमारा ओके है, एन चैनल का इसी तरह चेक किया जाता है, ठीक है। तो देखिए आज दोबारा दोबारा चेक कर रहा हूँ मैं, सभी मॉसफेट जो हैं वो क्लियर हैं, देख लीजिए। इसमें छः लगे होते हैं, तीन अलग साइड पे, तीन अलग साइड पे, तो छः एक ही लाइन पे लगे रखे हैं पर वे एक ही लाइन से। तो दोस्तों हमारा मॉसफेट ठीक है, डायोड ठीक है। अब छोटे छोटे जो भी ट्रांजिस्टर हैं यहाँ पे, वो जो पहले मैकेनिक लेके आया था उसने बदल दिए हैं सब, बिल्कुल क्लियर है, कोई भी यहाँ पे और भी शॉर्टिंग नहीं लग रही। फिर भी हम क्या करेंगे, एक बार चेक कर लेंगे इनको, छोटे वाले ट्रांजिस्टर को। तो छोटे वाले यहाँ पे ट्रांजिस्टर लगे हैं हमारे एन पी एन के, उन्हें भी चेक कर लेते हैं। देखिए हमारी कोई भी यहाँ पे शॉर्टिंग नहीं आ रही है। देखिए जो ड्राइव के लिए आईसी से ड्राइव होके जो हमारे ट्रांजिस्टर लगे हैं वो भी ठीक है। तो मॉसफेट ठीक है, डायोड ठीक है, और आपके जो छोटे कंपोनेंट हैं वो वाले भी ठीक है। तो अब दोस्तों फिर भी यहाँ पे प्रोटेक्ट देखिए आ रहा है। तो अब कंडीशन में दोस्तों क्या करना है आपको, इस कंडीशन में दोस्तों हमारी ड्राइव की जो आईसी है वो भी ख़राब हो सकती है। एक साइड में ही हमारी पैंतालीस अट्ठावन प्रोटेक्ट आईसी लगी है, वो भी ख़राब हो सकती है। तो सबसे पहले हमें बड़ी आईसी बदल के देखनी होगी कि शॉर्ट तो नहीं है, और अपना ये जो थर्मोस्टेट लगा हुआ है उसका देख लेना कोई लैग ओपन तो नहीं है। तो दोस्तों ये जो थर्मोस्टेट लगा हुआ है इसकी भी लैग ओपन नहीं है बिल्कुल भी, और कोई प्रिंट भी नहीं टूट रहा है, सब प्रिंट हमारे क्लियर है यहाँ पे। तो हमारा लास्ट अब यही है कि पहले अपनी आईसी चेंज करके देखनी होगी, वैसे और भी बाकी है, पहले आईसी चेंज करके देखनी होगी हमें बड़े वाली। तो इस बड़ी आईसी को हम बाहर निकाल लेते हैं जल्दी से और हम आपको दिखाते हैं। इसमें हमारी दो आईसी लगी होती है, एक पैंतालीस अट्ठावन वो प्रोटेक्ट के लिए, मतलब प्रोटेक्शन के लिए, जो भी इसमें कुछ फॉल्ट होता है तो प्रोटेक्शन दिखा के वो बंद कर देता है। पर लेकिन फ़ायदा क्या दोस्तों, अगर एम्पलीफायर सेक्शन में फॉल्ट होगा तो वो प्रोटेक्ट नहीं दिखाएगी, लेकिन अगर सप्लाई सेक्शन में कोई छोटा मोटा फॉल्ट होता है उसके लिए दिखाएगी, जबकि वोल्टेज बराबर है। तो वैसे एक तरह से देखा जाए उसका फ़ायदा भी नहीं है, फ़ायदा भी है। तो हमें यहाँ पे बड़ी आईसी को निकाल लेना होगा बाहर, ठीक है।
तो यहाँ पे हमने बड़ी आईसी की डिसोल्ड कर लिया है और इसे अब बाहर निकाल लेते हैं। हम आपको नंबर दिखाते हैं कौन से नंबर की आईसी लगी हुई है इसमें। तो हमें बाहर निकाल लेनी होगी। ये हमारी ड्राइव के लिए है, जो मतलब ट्रांस इसमें जो हमारे मॉसफेट लगे हुए हैं उनको चला के अपना बूस्ट करने के लिए, करंट को बूस्ट करने के लिए। इसमें ये सप्लाई होती है बूस्ट बूस्ट करंट करने के लिए होती है बारह टू ज़ीरो चौबीस जीरो चौबीस के लिए। बारह वोल्ट देंगे अगर चौबीस जीरो चौबीस निकालेगी पाँच पाँच एम्पियर। तो ये हमने दोस्तों आईसी निकाल ली है यहाँ पे। इस आईसी का जो नंबर है टी एल चार सौ चौरानवे है, नीचे की तरफ लिखा हुआ है इसमें, ठीक है, टी एल चार सौ चौरानवे। तो हमें दोस्तों इसी सेम नंबर की आईसी लगानी होगी, इसमें लिखा है। अगर आपको नहीं दिख रहा, मैंने बता दिया, दिख रहा होगा शायद, टी एल चार सौ चौरानवे। ब्राइटनेस करके रोटेट मोड में देखा करो वीडियो को, उससे बहुत अच्छा रहता है। तो इसी आईसी को हमें मार्केट से लगाना होगा, आपको मिल जाएगी आसानी से, बहुत ही आसानी से मिल जाएगी जब आप इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर जाओगे। तो एस पी चार सौ चौरानवे, बात वही है, नंबर सेम होना चाहिए, एस पी एस पी कुछ भी लग रहा होगा आगे पीछे तो छोड़ दीजिए। तो हमारा नंबर सेम है, इसी को लगा देते हैं। जिधर कटिंग है उधर कटिंग के हिसाब से लगा देंगे, अगर डॉट है तो उधर कटिंग रखनी है, कहने मतलब सीधी लगानी है आईसी। तो इस आईसी को हम बेस पे सेट कर देते हैं, यानी पीसीबी पे सेट करते हैं, और एक पहली पिन एक लास्ट की पिन अंदर को मोड़ देंगे जिससे कि आईसी रुकी रहे और हमें इसकी सोल्डिंग कर लेनी है टोटल पूरी आईसी की। तो जल्दी से सोल्डिंग करते हैं, आपको दिखाते हैं। सभी पिनों की जब आप दोस्तों सोल्डिंग करो तो एक चीज़ खास ध्यान रहे, कोई भी पिन आपस में अटैच ना हो, किसी भी पिन के बीच में गंदगी ना हो ज़्यादा। अगर ज़्यादा गंदगी रहती है तो दोस्तों हमारी इसमें शॉर्ट सर्किट का प्रोटेक्शन की दिक्कत बन सकती है और आपको थिनर से या पीसीबी क्लीनर से अच्छे से साफ़ कर लेना है इसको, पीसीबी को। तो हमने क्लीनर से साफ़ कर लिया और आईसी लगा दी है। अब फाइनली इसको एक बार ऑन करके देख लेते हैं कि हमारा आईसी का फॉल्ट है क्या। तो दोस्तों अभी भी यहाँ पे देखिए प्रोटेक्ट की प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पे प्रोटेक्ट की लाइट जल रही है, अभी भी हमारा ऑन नहीं हुआ है, मतलब पावर नहीं आया, ब्लू नहीं आई है। तो दोस्तों इसमें अभी कुछ और फॉल्ट है। तो दोस्तों अब हमें क्या करना है, लास्ट अब हमारा दोस्तों यही है कि पैंतालीस अट्ठावन आईसी को निकाल के दूसरी लगानी होगी। यहाँ पे प्रोटेक्ट के लिए लगी हुई है, जो प्रोटेक्शन के लिए है, तो इसे हम निकालनी होगी। तो इस आईसी को हम बाहर निकाल लेते हैं, फिर दूसरी लगाते हैं पैंतालीस अट्ठावन। तो इसे हमें लगा के फिर हम देखते हैं चलता है नहीं चलता है। अगर दोस्तों चलता है ठीक है, अगर नहीं चलता तो फिर हमें देखना होगा कोई प्रिंट तो नहीं टूटा हुआ, कोई रेजिस्टेंस तो नहीं टूटी हुई है, क्योंकि ओपन तो नहीं होगी, टूट ही रही होगी। अगर कोई टूटी है तो हम इसे जोड़ देंगे, फिर हम आपको दिखाएंगे कि क्या है क्या नहीं।
तो इसे हम निकाल लेते हैं। ये पैंतालीस अट्ठावन वही है जो आपकी बेस में भी काम आती है। ये दोस्तों इसका वर्क बहुत ज़्यादा होता है अलग अलग सिस्टम में होता है। तो ये पैंतालीस अट्ठावन सी है, ठीक है। तो पैंतालीस अट्ठावन सी डी ई कोई भी लगा दिए, पर लेकिन पैंतालीस अट्ठावन होनी चाहिए। तो हम इसे लगा देंगे इसमें। ये आपकी प्रोटेक्शन के लिए लगाई है, मतलब इसका सर्किट कुछ अलग बनाया गया है। वैसे बेस के लिए भी लगती है, ऑडियो के लिए, पर लेकिन इसमें जो इसका सर्किट बनाया गया वो अलग है। क्योंकि दोस्तों एक चीज़ बताना चाहता हूँ, आपका एन चैनल मॉसफेट मॉस आपका वॉइस के लिए भी कभी कभी यूज़ कर दिया जाता है और आपका सप्लाई के लिए भी भाई एन चैनल मॉसफेट है, कहीं पे भी लग सकता है। ऐसी पैंतालीस अट्ठावन है, कहीं पे भी लग सकता है, सर्किट के ऊपर बात है। तो हमारे पास ये दूसरी आईसी थी, सीधी करके इसको लगा देते हैं, फिर ज़रा चेक करके देखते हैं चलता है नहीं चलता है। क्योंकि दोस्तों सब कुछ क्लियर होने के बावजूद भी अगर नहीं चलता उसका भी समाधान है हमारे पास। तो दोस्तों हमने यहाँ पे सब कुछ चीज़ क्लियर कर ली है कि यहाँ पे सब कुछ ठीक है। अब ज़रा ऑन करके देखते हैं, देखिए अभी भी रेड लाइट आ रही है, यानी कि प्रॉब्लम जो कि तो ही है, जैसे थी प्रॉब्लम अभी भी वही है। तो दोस्तों जब सिर में दर्द हो जाता है कि जब प्रॉब्लम सब कुछ वही रहते है और आप कंपोनेंट सारे बदल देते हो, तो दोस्तों सब कुछ ठीक है, बावजूद आपको दिख रहा है सब ठीक है, तो दोस्तों प्रॉब्लम अब कहाँ है आपको देखना है। कोई मॉसफेट वगैरह शॉर्ट तो नहीं हो रहा है, वो वो सॉरी वो आपका गर्म तो नहीं हो रहा है, कोई डायोड वगैरह दिक्कत तो नहीं कर रहा है। तो दोस्तों अब हम थोड़ी सा एक इस पर मेहनत करनी पड़ेगी, कोई देखना हो कोई रेजिस्टेंस वेजिस्टेंस तो नहीं टूट रही है, या कोई ट्रैक आपका कट तो नहीं रहा है या ओपन तो नहीं है हो रहा तो उसे करके आपको अभी दिखाते हैं हम, अगर कोई रेजिस्टेंस वगैरह टूट रही होगी, क्योंकि इसमें थोड़ा सा लिक्विड डैमेज भी है, उसकी वजह से भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे हर तरह से चेक कर लिया है, इसको पीसीबी को ट्रैक कर लिया। जो एक दो रेजिस्टेंस हमें हाथ लगाने में टूट रही थी वो हमने वापस ऐसी लगा दी, पर फिर भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं हुआ। सिर्फ एक रेजिस्टेंस इसको हमने वापस लगा दिया। तो देखिए यहाँ पे अभी भी प्रॉब्लम वक्त की वही है, इसमें एक रेजिस्टेंस इधर से टूट रही थी, इसमें वो गलने की वजह से वैसी हो रही थी, वो तो हमने ऐसी लगा दिया, कोई दिक्कत नहीं है, पर लेकिन फिर भी प्रॉब्लम वही है। अब ऐसी कंडीशन में दोस्तों क्या करना है, कस्टमर को चालू करके कैसे देना है बिल्कुल फिट रूप में। अभी मैं पहले आपको दिखाता हूँ कि प्रॉब्लम वही है नहीं है। देखिए मैंने सेट को ऑन किया, देखिए यहाँ पे अभी भी यही आ रहा है प्रोटेक्शन। अब हमने इसमें सारी ऐसी चेंज कर दी, मॉसफेट चेक कर लिए, सब कुछ क्लियर है, फिर भी ऐसी प्रॉब्लम आए तो उसके लिए दोस्तों एक लास्ट समाधान है। इसमें जो छोटे वाली आईसी है प्रोटेक्शन के लिए, आप इसे निकाल सकते हो और आपका सेट बिल्कुल ओके हो जाएगा। वो कैसे अभी हम दिखाएंगे। जब इस आईसी को आप निकाल दोगे तो ये अपना प्रोटेक्शन ख़त्म कर देगा, बाकी अपनी सप्लाई सिस्टम काम को ज़रूर करेगा। तो भाई ना ख़राब से तो आपकी ये सही है, क्योंकि इसमें दोस्तों क्या होगा, आपका प्रोटेक्शन सर्किट में बहुत सारे सामान गल चुके हैं और ख़राब हो चुके हैं। तो उसके लिए दोस्तों लास्ट इसका समाधान यही है कि जिसकी पैंतालीस अट्ठावन आई सी है प्रोटेक्शन की, इसको निकाल दीजिए, आपका प्रोटेक्शन ख़त्म हो जाएगा, बस बाकी वैसे पूरा वर्किंग में रहेगा। अभी उससे तो ख़राब से तो सही है दोस्तों कि ये पूरा वर्क करे।
इससे आपको कोई दिक्कत आने वाली नहीं है, क्योंकि अगर एम्पलीफायर सेक्शन में ख़राब होता है तो उसमें दोस्तों प्रोटेक्शन कुछ काम नहीं करता है। अगर सप्लाई सेक्शन में कुछ काम लग, दिक्कत लगती है तब काम करता है। सप्लाई सेक्शन में दोस्तों इतनी जल्दी फॉल्ट नहीं आता क्योंकि इसमें फ्यूज व्यूज लगा होता है। जब फूकेगा तो दोस्तों प्रोटेक्शन भी काम नहीं करेगा इतनी जल्दी से इसका, मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो हमें इसकी पैंतालीस अट्ठावन आई निकाल देनी है, ये इसकी प्रोटेक्शन के लिए लगाई गई है इसमें, ठीक है। तो हमने पैंतालीस अट्ठावन को डिसोल्ड कर दिया है और अब हम इसे यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं, क्योंकि पैंतालीस अट्ठावन मैंने आईसी दो तक चेंज करके देख ली है दोस्तों, कुछ नहीं हो रहा है। अब इसको हमने निकाल दिया यहाँ पे प्रॉपर। अब ज़रा हम सेट को ऑन करके दिखाते हैं आपको। आपका आराम से सेट ऑन हो जाएगा अगर प्रोटेक्शन की प्रॉब्लम आ रही है। और ये वीडियो दोस्तों आपको पूरे यूट्यूब पे नहीं मिलेगी, चाहे जाके देख लेना प्रोटेक्शन की प्रॉब्लम। बेस ट्यूब का जो कार एम्प होता है, देखिए सेट हमारा ऑन हो गया है, ब्लू लाइट वहाँ पे आ गई है, रेड अब रही ग्लो नहीं हो रही है। अब रेड तो ग्लो नहीं हो रही है, अब तो ज़रा ये देख लेंगे कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। इसको हटाने से आपको दिखा देंगे कि मेन कैपेसिटर पे वोल्टेज दिखाएंगे सबसे पहले तो हम आपको कि आपके चौबीस चौबीस वोल्ट आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। तो हमें यहाँ पे वोल्टेज चेक कराने होंगे आपको पहले। देखिए यहाँ पे कैपेसिटर लगे हुए हैं, तो 25 देखिए पूरे फिक्स 25 वोल्ट आ रहे हैं इस पर भी, और दूसरे पे देख देखते दूसरे पे 25.1 यानी पूरे 25 25 वोल्ट बराबर फिक्स आ रहे हैं। तो हमारा दोस्तों सप्लाई सेक्शन क्लियर हो चुका है, हमारा एम्पलीफायर ऑन हो चुका है। अब हम दोस्तों आपको एक बार साउंड भी चेक करके दिखाएंगे। तो ये तो क्लियर हो गया दोस्तों, हमारी वोल्टेज आ गई है, सेट हमारा ऑन हो चुका है बिना किसी प्रॉब्लम के। तो इसमें चार चैनल हैं, चार चैनल में से दोस्तों यहाँ पे हम कोई से पे भी लगा लेंगे, वन पे, टू पे, थ्री पे, कोई से भी लगा लेंगे। तो मैं यहाँ पे अभी फ़िलहाल चैनल नंबर वन पे लगाता हूँ इसको, यानी कि जो इसका आउटपुट स्पीकर की आउटपुट है, चैनल नंबर वन पे लगाता हूँ स्पीकर। मैं आपको चला के दिखाऊंगा कि अगर आपको कभी ये लगे कि इससे निकालने से आपका स्पीकर नहीं चलेगा, ऐसा कुछ नहीं है, चारों चैनल चलेंगे बढ़िया। तो मैं इसको स्पीकर को कनेक्ट कर दिया है। जो इसकी दोस्तों आरसी सॉकेट है वो टूटा हुआ है, यहाँ पे मुझे देखना होगा वन और टू चैनल का अंदर ही लीड टूट चुकी है, वो शायद मुझे दूसरे पे चेक करना होगा। अगर इस पे चेक नहीं होता है तो लीड काफ़ी ज़्यादा टूट रही है, वो अंदर इसमें जा भी नहीं रही ब्लू वाली, रेड तो हल्की सी गई हुई है। तो देखते हैं दोस्तों, अभी तो फ़िलहाल एक एक दूसरी लगा के देखते हैं कोशिश, नहीं तो आपकी दो थ्री और फोर चैनल पे लगा लेंगे और उस पर आपको सेट को चेक करके देख लेंगे। तो मैं दूसरे चैनल पर लगाऊँ क्योंकि इसकी दोस्तों आपकी सॉकेट टूटा हुआ है, जब तक इनपुट नहीं मिलेगी आउटपुट कहाँ से जाएगी, ठीक है। तो मैं चैनल नंबर टू पे लगाता हूँ और बेस वेस स्पीकर हाइज मिड सब कुछ चेक करके देखते हैं काम करता है नहीं करता है। लो पास आपका क्रॉस ओवर। दोस्तों मैंने इसलिए कहा था वीडियो को लास्ट तक देखना क्योंकि सब कुछ मैं आपको पूरी डिटेल के साथ दिखाऊँ, क्योंकि हमारे पास जो कोई धोखाधड़ी वाला काम नहीं है दोस्तों, जो होता है रियल होता है, आपके सामने वीडियो बनाते हैं हम। तो हमने चैनल नंबर टू पे लगा लिया है, अब ज़रा साउंड को प्ले करके देख लेते हैं। तो साउंड आ चुका है, देखिए।
देखते हैं इसकी कौन सी है, सीधा कर लेते हैं। देखिए हमारा दोस्तों साउंड आ रहा है इसमें, ठीक है। स्पीकर लगा हुआ है बराबर में, देखिए ये हमारे बेस ट्रेबल मिड क्रॉस ओवर भी सब काम कर रहे हैं बढ़िया तरह से। देखिए तो दोस्तों हमारे वॉल्यूम भी काम कर रहे हैं और यहाँ पे जो क्रॉस ओवर का सिस्टम है वो भी सब काम कर रहा है बेस वेस का। देखिए ठीक है, सेट हमारा ओके है। अभी हम बेस ट्रेबल बढ़ा के घटा के देखते हैं। बेस ट्रेबल वैसे होती है वॉल्यूम गेन के हिसाब से क्रॉस ओवर के लिए। देखिए वर्किंग में है हमारा सेट, चारों चैनल चलेंगे दोस्तों, बेफिक्र रहिए, सब कुछ ओके चलेगा, कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। और सप्लाई का फॉल्ट था, सप्लाई का फॉल्ट हमने दोस्तों वहाँ पे क्लियर कर लिया है। देखिए सिस्टम हमारा वर्किंग में है बिल्कुल प्रॉपर। देखिए चारों सेट हमारे बिल्कुल बिल्कुल क्लियर चल रहे हैं, सारे वॉल्यूम टोन वोन वगैरह। तो दोस्तों थोड़ा ध्यान से देख लीजिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ फिर से दोस्तों, इससे एक एक चीज़ फॉल्ट कर फाइंड करके देखिए, इस एक एक चीज़ चेक करके देखिए, अगर फिर कह रहा क्या है फॉल्ट उसको दे समझिए और आपको उस पर ही काम कीजिए। तो दोस्तों बहुत अच्छा लगता है, मैंने इसका पार्ट वन ही बनाया तो उससे जाके देख सकते हो। तो आई होप आपको वीडियो पसंद है, प्लीज़ वीडियो लाइक करना, दोस्तों शेयर करना। आज के इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।